दोस्तों अपनी पिछली वीडियो में हमने आपको टी बैग विजनस से जुड़ी सबी जानकारी दी थी और आज दूसरे पार्ट में हम आपको बताएंगे कि खुद से चाइपत्ती कैसे तयार कर सकते हैं पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंध तक देखें किसी वेपारी से चाइपत्ती खरीदने की जगा आप खुद से भी चाइपत्ती बना सकते हैं दरसल चाइके पौधे के पत्तों को तोरने के बाद उन पत्तों की विथरिंग ग्राइंड, सुखाना और पीष्टे जैसे प्रक्रिया से गुजरना परता है और इन प्रक्रियां से गुजरने के बाद चाइपत्ती बनकर तयार हो जाती है विथरिंग प्रक्रिया विथरिंग प्रक्रिया के अंदर चाइके पौधों के पत्तों को अठारा से लेकर 20 घंटे तक खुली जगा पर रखकर सुखाया जाता है ताकि उनके अंदर की नमी को खत्म किया जा सके इस प्रक्रिया से गुजरने के बाद चाय के बौधों की पत्तियों का रंग कौपर रंग में बदल जाता है क्रशिंग पत्तों को हवार में सुखाने के बाद उन्हें ग्राइंट किया जाता है कई कंपनिया हाथ के जरीय पत्तों को क्रश करती हैं तो कई कंपनियों द्वारा ये कारे रोटेटिंग टेबल्स या फिर रोडिंग मशीन की मदद से किया जाता है सुखाना चाय के पत्तों को क्रश करने के बाद उनको सुखाया जाता है और हर वराइटी के पत्तों को सुखाने की प्रक्रिया अलग है जैसे कि ब्लाक टी के पत्तों को उच्छ तापमान की मदद से सुखाया जाता है ताकि ब्लाक टी की पत्तियों का फ्लेवर उसमें मौझूद रहे और उच्टापमान में इन पत्तियों को सुखाई जाने के कारण इन पत्तियों का रंग काले रंग में तब्दील हो जाता है उलॉंग टी के पौधों को पत्ते को सुखाने की प्रक्रिया ब्लाक टी के पत्तों को सुखाने की प्रत्रिया के मुकाबले में कम समय लेती है उन लॉंग टी के पौधों के पत्तों को पहले रूज किया जाता है फिर उनको सुखाया जाता है फिर से दोबारा उनको रोज किया जाता है ग्रीन टी के पौधों के पत्तों को तोरने के 24 घंटे के भीतर ही उन्हें उबाल दिया जाता है और फिर उनको सुखाया जाता है पीसने की प्रक्रिया चाय के पौधों के पत्तों को सुखाने के बाद उन्हें मिल में भीजा जाता है और फिर मिल में उन पत्तों को पीसने का कारे की जाता है हालां कि चाय के पौधों के पत्तों को किस तरह से पीसा जाता है यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस मकसद के लिए उनको बना रहे हैं जैसे कि टी बैक के अंदर भढने वाली चाय पत्ती का अकार चोटा रखा जाता है क्योंकि इस प्रकार की चाय को बनाने में कम समय लगता है और छोटी अकार की पत्ती होने की वज़ा से ये पाने या दूद में जल्द खुल जाती है Blending हर कंपनी अपने द्वारा बनाई गए चाय पत्ती को अलग स्वाद देने के लिए अपनी चाय पत्ती में कई तरह की चीज मिलाती है जैसे की इलाइची, अद्रक और लॉंग इसलिए आप अपनी चाय पत्ती को जो स्वाद देना चाते हैं आपको उस स्वाद के हिसाब से उसमें कुछ चीजें मिलानी होगी और उन चीजों को अच्छे से चाय की पत्ती के साथ ब्लेंट करना होगा इन चीजों को मिलाने के बाद आपकी चाय की पत्ती बनकर तयार हो जाएगी चाय पत्ती के बैग में पत्ती भरने की पक्रिया एक बार जब आपकी चाय पत्ती बनकर तयार हो जाएगी तो आपको इस चाय पत्ती को टी बैग मेकिंग मशीन की मदद से फिल्टर पेपर में भरना होगा आंतोर पर एक चाय बैग में लगबग एक से लेकर चार ओंस चाय पत्ती भरी जाती है फिल्टर पेपर में चाय पत्ती को भढ़ने के बाद उस पेपर को टी बैग मेकिंग मशीन की मदद से सील किया जाता है और उस पेपर के साथ एक धागा जोड़ा जाता है वहीं आप चाहें तो अपने टी बैग पेपर पर अपनी कमपनी का लोगो भी लगा सकते हैं हाला कि ऐसा करने के लिए आपको पेपर पर लोगो चापने वाली किसी कमपनी से संपर्क करना होगा मार्केटिंग और प्रमोशन बाजार में पहले से ही कई ऐसी कमपनियां मौजूद हैं जो कि टी बैग बेशने का कारे करती हैं और इनी कमपनियों का मुकाबला आप मार्केटिंग और प्रमोशन के जरिये कर सकते हैं आप अपने बजट के हिसाब से मार्केटिंग और प्रमोशन से जुड़े किसी भी तरीके का सहारा ले सकते हैं और लोगों को अपने टी बैग ब्राइट की जानकारी दे सकते हैं निश्कर्ष टी बैग के बिजनस को स्टार्ट करते समय आप चाहें तो एक यदो प्रकार की वराइटी वाली टी के बैग बना कर उन्हीं बेच सकते हैं महीं जैसे ही आपको ये बिजनस अच्छे से चलने लगे तो आप अन्य तरह की वराइटी वाली चायपत्ती को भी टी बैक के ज़र ये बेच सकते हैं.